यूपी के हर्दोई में उस वक्त हर्कंप मच गया जब एक यूवक और महिला की दो लड़कियों ने सरे बाजार पिटाई कर दी वीडियो में पिट्ती हुई दिखाई दे रही दो महिलाएं कोई और नहीं बल्कि यूवक की दोनों बहने हैं और जिस महिला को ये पीट रही हैं वो इन दोनों के भाई की गर्लफरेंड सरे बाजार प्रेमी जोड़ी की इस पिटाई का वीडियो और उसकी कहानी शहर भर में चर्चा का विशे बनी हुई है सोशल मेडिया पर भी दोनों के चर्चे और पिटाई का वीडियो वाइरल है उत्तरप्रदेश के हरदोई में बीच बाजार 48 साल की एक महिला और 24 साल की एक युवक की पिटाई का मामला सुर्खियों में बना हुआ है बताया जा रहा है कि 24 साल के युवक को 48 साल के महिला से प्रेम हो गया था लेकिन युवक के घरवालों को ये संबंद पसंद नहीं था पहले तो घरवालों ने उसे मना कर दिया काफी समझाया लेकिन वो नहीं माना इसके बाद घरवाले उसकी हरकतों से खासा परिशान हो गए और फिक परिजनों ने उसे सबक सिखाने की ठाने और एक दिन से योग वश दोनों बाजार में एक दूसरे के हाथों में हाथ डाले बाजार में टेहल रहे थे इसी दोरान यूवक की दोनों बहनों ने आकर पहले तो महिला ही पिटाए की और उसके बाद अपने भाई को भी कूप पीटा करीब आदा गंटे तक चले इस हंगामे और मारपीट के बाद रेलवे गंज चौकी पुलिस ने वहाँ पहुचकर मामला शान्थ कर पाया हरदोई के अपरपुलिस अदिक्षक निपेंदर सिंग ने बताया कि दोनों का प्रेव पिरसंग है यूवक के परिजनों को ये संबंद नामन्जूर है इसलिए सारे बाजार ये मारपीट हुई है मारपीट और हंगामे के बाद पुलिस विशीश रूप से चौकस हो गई है पुलिस ने सभी को थाने ले जाकर मामला दर्स कर लिया है पुलिस का कहना है कि सभी पक्षों से विस्तार से पूश्टाश करने के बाद घटना की सभी पहलूओं को देखते हुए है आगे की कानूनी कारवाई की जाएगी फिलाल चौबिस साल के युवक की अरताले साल की महिला गर्फरेंड की पिटाई की चर्चे जिले भर में है और पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है और सोशल मीडिया यूजर्स भी जम कर तंज कस रहे है